Hello everyone, my name is Chandan Singh. So guys, word of the day का सीरीज है, एपिसोड है 64। तो देखते हैं आज का क्या है वर्ड गाइस। सो आज का जो वर्ड है दोस्तों, इसे हम कहते हैं rickety. जी हाँ, rickety इसे पढ़ेंगे, ये एडजेक्टिव है। अब rickety क्या होता है? rickety का मतलब है जर्जर, सूखा रोग से ग्रस्त, यानी कि rickety एक बीमारी वाले एक मतलब शरीर को भी कह सकते हैं। और वैसे ज़्यादातर जो rickety इस्तेमाल होता है वो चीज़ों के लिए होता है जिसकी हालत बहुत ज़्यादा खराब है। जैसे यह लिखा है कि अ rickety स्ट्रक्चर और piece of furniture is not very strong. मान लीजिए किसी का, किसी के पास कोई कुर्सी है, कोई भी फर्नीचर है और उसकी हालत खराब है, वो जर्जर हालत में, उस पर आप बैठे तो टूट सकता है, वो बहुत पुराना है, वो कमज़ोर है। It means कि वो जो है वो rickety है, तो उस फर्नीचर को हम rickety कह रहे हैं। और well made and seems likely to collapse और ब्रेक, मतलब ऐसा लग रहा है कि वो कोलैप्स हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, it means कि वो चीज़ rickety है। फिर यहाँ लिखा है कि ऑफ अ स्ट्रक्चर और piece of equipment poorly made and likely to collapse. वही बात है कि बहुत खराब बना हुआ है, कभी भी टूट सकता है, बिखर सकता है, वो चीज़ rickety है। In a bad condition and therefore weak and likely to break, उसका कंडीशन बहुत बुरा हो, वो चीजें rickety है। तो rickety यहाँ पर चीजों के लिए आ रहा है। और rickety कई बार ऐसा होता है कि जो सूखे रोग से ग्रस्त होते हैं, किसी किसी के वो हाथ पैर ऐसे टेढ़े, हड्डियां टेढ़ी हो जाती है, उस तरह के लोगों को भी rickety कहा जाता है कि इसके यार लेग्स rickety हैं। बट ज्यादातर इसका इस्तेमाल चीजों के लिए है। तो मैं आपको दिखाता हूं, कुछ चित्र दिखाता हूं आपको गाइस। देखिए यहां जैसे बिल्डिंग है, तो ये बिल्डिंग rickety है, देखिए इसकी हालत खराब है, जर्जर है, बहुत ही पुरानी बिल्डिंग है, हो सकता है गिर जाए, टूट जाए, कोलैप्स हो जाए, तो ये rickety है। ये देखिए, ये एक आप ब्रिज जैसा देख रहे हैं, ब्रिज, हाँ ब्रिज ही कह लीजिए। तो ये देख रहे हैं इसकी हालत कितनी खराब है। तो ये इस तरह का अगर कोई चीज हो तो वो rickety कहलाएगा। ये एक चेयर देख लीजिए, हालांकि इससे भी बुरे हालत वाले होते हैं, मुझे वो चित्र मिल नहीं रहा था, मैंने उठाया है ये। ये सब rickety है गाइस। तो rickety आप समझ गए। चलिए एग्जांपल्स देखते हैं इसके। सो गाइस देखिए, पहले सिनोनिम्स की बात करते हैं। सिनोनिम्स आप इसको शेकी कह सकते हैं। शेकी का मतलब कि हिलता हुआ कंडीशन में हो तो शेकी है, ब्रोकन है कि पहले से टूटा फूटा है, ब्रोकन है, या वीक है, कमजोर है। ये सब हो गए इसके सिनोनिम्स। अब देखते हैं एग्जाम्पल्स। सो एग्जाम्पल्स में यहां लिखा है कि don't sit on this chair, यानी कि उस इस कुर्सी पर मत बैठो, it's bit rickety. It's bit rickety यानी कि बिट का मतलब कम, थोड़ा सा, यानी कि थोड़ा सा rickety है, थोड़ा सा ये जर्जर हालत में है, तो उस पर ना ही बैठो तो सही है। This rickety fence should be repaired. अब rickety फेंस, फेंस क्या होता है कि फेंस वो रेलिंग टाइप होता है ना, जो फेंस होता है उसे हम घेर करके रखते हैं। अब वो फेंस rickety है, अब उस पर आप वजन डाल रहे हैं तो वो गिर सकता है, तो इस फेंस को रिपेयर किया जाना चाहिए। तो this rickety fence should be repaired. Stay away from that rickety building. अब कोई बिल्डिंग है जर्जर हालत में है, कह रहे भैया दूर रहो ऐसे rickety बिल्डिंग से, तो आप समझ गए। तो rickety का इस्तेमाल आप इस तरीके से करेंगे गाइस।
चलिए गाइस स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. Thank you guys.